Oppo F27 Pro Plus 5G जो एक रगेड फ़ोन है और 13th of June को इंडिया में लॉन्च होने वाला है, यानी दो दिन बाद। World's first fully waterproof phone with IP69, IP68, IP661 water resistance rating, fall resistance, 4 years of battery life, super slim in design and many more. दोस्तों आज मैं Oppo F27 Pro Plus का वाटरप्रूफ टेस्ट और Drop Test इस वीडियो में बताने वाला हूं और एक नया टेस्ट भी दिखाने वाला हूं। और दोस्तों Oppo F27 Pro Plus China में लॉन्च हुआ Oppo A3 Pro का rebranded version है। मेरा नाम मिलन है और आप देख रहे हैं Techie Street. और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले हमारी ही चैनल में देखने मिलते हैं। तो ऐसे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए, हमारे टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए। डिजाइन देखिए तो फोन में 6.7 इंच की कर्व्ड स्क्रीन मिल जाती है और ये OLED display है। अब इस फ़ोन के स्पेक्स बाद में देखते हैं। फ़ोन को बहुत सारी रेटिंग मिली हुई है, जैसे कि IP69, और ये वर्ल्ड का पहला फ़ोन है जिसको IP69 rating मिलती है। इवन S24 Ultra में भी IP68 rating ही है, लेकिन यहाँ पे IP69 rating मिलती है। इसके अलावा तो IP68 और IP661 rating तो मिलती ही है। तो चलिए इसका टेस्ट देखते हैं। सबसे पहले एज पर कंपनी फोन में क्रिस्टल सील्ड ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाता है और ये 360 डिग्री ड्रॉप रेजिस्टेंस फोन है। फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। फोन में डायमंड आर्किटेक्चर भी मिल जाता है, यानी ये phone super waterproof, super anti fall, super durable है। वैसे इस वाले कलर में आपको फोन की बैक में left and right side leather की मिलेगी। जैसे कि मैंने पहले बताया Oppo F27 Pro Plus में IP69 rating मिल जाती है। एवरीडे यूज में अगर बारिश में भी इस फोन का यूज करोगे तो विदाउट एनी प्रॉब्लम ये आसानी से चल सकता है। लेकिन इस फोन को अगर वाटर टैंक में डुबा दिया जाए तो क्या ये चलेगा? तो चलिए इसका वाटरप्रूफ टेस्ट करते हैं और 30 मिनट्स पानी में सबमर्ज रखते हैं। लेकिन एवरी 10 मिनट्स इस फोन को चेक करेंगे कि क्या ये फोन चल रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं 10 मिनट्स के बाद स्क्रीन तो चल ही रही है। वापस 10 मिनट इसको रखते हैं, अभी भी फोन आप देख सकते हैं यहाँ पे चल रहा है, टच भी काम कर रहा है। अब आखिरी 10 मिनट्स रखते हैं इस फोन को और ये फाइनल राउंड टेस्ट है। तो यहाँ पे 30 मिनट्स तो हो चुके हैं और इस फोन को टर्न ऑन करते हैं और स्वाइप करते हैं तो ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। वैसे इसका ईयर पीस भी काम कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब अगर इस फोन के माइक्रोफोन चार्जिंग पोर्ट में अगर वाटर इंसर्ट किया जाए तो क्या ये टिक पाएगा? तो ये वाटर के फास्ट फ्लो में भी टिक जाता है, आपने यहाँ पे देखा। और दोस्तों यहाँ पे और एक बड़ी बात, Oppo F27 Pro Plus में आपको 4 साल की बैटरी वारंटी मिल जाएगी, 1 साल का वाटर प्रोटेक्शन मिल जाता है। एज पर माई नॉलेज ये वर्ल्ड का पहला फोन है जहाँ पे 1 ईयर की वाटर प्रोटेक्शन वारंटी भी मिलती है। इतना ही नहीं, first year broken screen protection भी मिलता है।
तो ओप्पो अपने बिल्ड पे सुपर कॉन्फिडेंट है, क्योंकि इतनी सारी वारंटी मार्केट में कोई भी सेलफोन ब्रांड ऑफर नहीं करती है। अब यहाँ पे वाटरप्रूफ टेस्ट तो देख लिया है, अब ड्रॉप टेस्ट भी देख लेते हैं, क्या ये ड्रॉप टेस्ट में टिकेगा। Oppo F27 Pro Plus में Oppo के flagship phone Oppo Find X7 में जो स्क्रीन प्रोटेक्शन मिलता है वही प्रोटेक्शन आपको इस फोन में भी मिलेगा, यानी गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। अब एंटी फॉल टेस्ट देखते हैं। इस फोन को इस प्लेटफॉर्म से गिराते हैं, गिराने के बाद अभी भी ये फोन सेफ ही है और यहाँ से गिराने के बाद बैक में थोड़ा सा स्क्रैच देखने को मिला है, बाकी सही है। अब स्क्रीन को स्टार्ट करते हैं। वाह, स्क्रीन भी चल रही है। तो फोन water test और Drop Test में तो पास हो गया है और फोन में एंटी ड्रॉप डायमंड आर्किटेक्चर का भी यूज हुआ है। फोर कॉर्नर्स में इम्पैक्ट बीम डिजाइन का यूज हुआ है और फोन के इनसाइड शॉक एब्जॉर्प्शन डिजाइन मिल जाती है। तो फोन के इनसाइड भी बेटर कंपोनेंट्स मिल जाएंगे, यानी फोन 360 डिग्री ड्रॉप रेजिस्टेंस है और फोन में Swiss SGS gold standard 5 star rating भी मिल जाती है। एंड ऑफ द वीडियो में इस फोन की स्ट्रेंथ का और एक टेस्ट करते हैं, यानी एक्सट्रीम टेस्ट होने वाला है। ये टेस्ला की मॉडल 3 कार है। इस कार को फोन के ऊपर चला के देखते हैं। फोन के बैक में व्हील की प्रिंट देखने को मिल जाती है, लेकिन कोई क्रैक या स्क्रैच भी देखने को नहीं मिलता है। अब फ्रंट देखते हैं तो स्क्रीन में भी कोई क्रैक देखने को नहीं मिला है, स्क्रीन भी चल रही है। आपको यहाँ पे स्क्रैच जैसा कुछ दिखता होगा, लेकिन ये कुछ नहीं है। इसे क्लीन करते हैं, आप देख सकते हैं शाइनी स्क्रीन मिल जाती है। तो इस टेस्ट से आपको पता चल गया होगा कि ओप्पो इस बार अपने बिल्ड पे क्यों इतना कॉन्फिडेंट है कि इतने सारी वारंटी दे रखी है फ़ोन में। दोस्तों इस वीडियो में तो फ़ोन का unboxing और ड्रॉप और water test ही बताने वाला था। डिटेल रिव्यू वीडियो यानी परफॉर्मेंस, गेमिंग, कैमरा और बैटरी टेस्ट में डिटेल रिव्यू के वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों लेटेस्ट फ़ोन के leaks, launch date, tech news और अगला गिव अवे सबसे पहले देखने के लिए मेरे Twitter हैंडल को फॉलो करना ना भूले। लेटेस्ट फोन और गैजेट्स के 1 मिनट में unboxing देखने के लिए मेरे Instagram हैंडल को फॉलो करना ना भूले। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.